हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिस्किट की रेसिपी। ये बिस्किट की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी क्योंकि हमने इसे गेहूं के आटे से बनाई है और बहुत ही बढ़िया बनी है। तो फ्रेंड्स आइए देखिए गेहूं के आटे से बने हुए बिस्किट को कैसे बनाते हैं। यहाँ पे सामग्रियाँ ले ली हैं। दो कप गेहूं का आटा, एक कप चीनी, आधा कप नारियल का पाउडर, एक चौथाई कप घी, इसको पिघला लिया है, आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर। अब यहाँ पे चीनी को पहले पानी डाल के छोड़ देना है। एक चौथाई कप पानी इसमें डालेंगे और चीनी को थोड़ी देर तक के लिए छोड़ देते हैं। अब एक बाउल में डालेंगे गेहूं का आटा, desiccated coconut, नारियल का पाउडर, इलायची का पाउडर। आप चाहे तो दो हरी इलायची को कूट के भी इसमें डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसका डो बनाएंगे। डो बनाने से पहले इसको मोइन कर लेते हैं अच्छे से। तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके घी डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। सारे घी को आटे में मिक्स करना है। मिक्स करते समय हमें इसको मसल मसल के मिक्स करना है। तो इस तरह से मिक्स करते रहेंगे और मुट्ठी में मसलते रहेंगे। तो ये देखिए, अब हम इसको एक बार मुट्ठी में बंद करके देखते हैं तो ये बंद रहा होगा। तो बस अब अगर इस तरह से बंद रहा है तो अब इसका डो बनाएंगे। और डो हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, कड़क डो बनाना है। तो जो चीनी हमने इसमें रखी थी पानी डाल के, उसी से इसका डो बनाएंगे। तो ये देखिए, अब हम थोड़ा थोड़ा करके चीनी वाला पानी डालते हुए इसमें मिक्स करेंगे आटे में। तो बस इसी तरह से सारे चीनी को डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके और मिक्स करते रहेंगे। पानी बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं करेंगे। बहुत ही बढ़िया बनेगी ये बिस्किट और बिस्किट के ऊपर हल्की हल्की चीनी भी दिखेगी आपको। तो इसीलिए हमने चीनी में थोड़ा सा पानी डाल के छोड़ दिया था क्योंकि उसी पानी से डो बनाना है। तो बस अब इसको तब तक मिक्स करते रहेंगे इसी तरह से जब तक कि ये डो जैसा ना बन जाए। पानी का इस्तेमाल एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। सख्त डो बनाना है तो इसी तरह से मसलते रहेंगे। जैसे जैसे चीनी पिघलेगी ये डो बन जाएगा। तो देखिए कितना बढ़िया डो बन गया है।
और ये डो सख्त है, सॉफ्ट नहीं बनाना है। तो बस चलते हैं, बिस्किट का शेप दे देते हैं डो को। डो को दो हिस्सों में तोड़ लेंगे। इस तरह से मैंने चाकू से काट लिया है। अब एक हिस्से को इसको गोल करना है, तो इस तरह से हाथ से ऐसे दबा के इसको गोल कर लेते हैं और अब हम इसको बेलेंगे। तो बेल लेते हैं, दबाते हुए हल्के हाथ से इसको बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, हल्का सा थिक रखना है। और किनारे के जो ये फटे हुए एरिए हैं सबको काट के साइड कर लेंगे और फिर से इसको इसी तरह से बेल के इस्तेमाल कर लेंगे। अब हमने इसको स्क्वायर में कट कर लिया है। अब बिस्किट जितने बड़े साइज़ का बनाना है उतना और कट कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसको कट कर लिया है। आप चाहे तो इसको ऐसे भी बिस्किट बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा डिज़ाइन दे देंगे तो ये ज़्यादा सुंदर लगेगा देखने में। चाकू को उल्टा कर लेते हैं और बिना धार वाले एरिए से इसको ऐसे दबाते हुए सब पे धारियाँ बना लेंगे इस तरह से लंबी लंबी। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आप चाकू की जगह पे टूथपिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बिस्किट को तल लेते हैं। तेल यहाँ पे गर्म हो चुका है। इसके बाद गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर लेंगे और एक एक करके पैन में जितना एडजस्ट हो सके उतने बिस्किट डालेंगे और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई करेंगे। तो ये देखिए थोड़ी देर में ये एक तरफ से सिक जाएंगे। तो अब हम बिस्किट को पलट लेंगे। तो अब ये बिस्किट एक तरफ से सिक चुके हैं, तो सावधानी से और आराम से इसको पलट लेते हैं। तो एक एक करके हमने सारे बिस्किट को पलट दिया है। अब दूसरी तरफ से भी हम बिस्किट को सिकने देंगे। दूसरी तरफ ज़्यादा समय नहीं लगेगा, एक से डेढ़ मिनट में ही बिस्किट सिक जाएंगे। तो फ्रेंड्स अब ये बिस्किट बनके तैयार हो चुके हैं। तो एक एक करके सारे बिस्किट को पैन में से निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, लाइट गोल्डन ब्राउन हो गया है। और ये बिस्किट जब ठंडे हो जाएंगे तो एकदम कुरकुरे हो जाएंगे और खास्ता तो है ही। तो बस एक एक करके सारे बिस्किट को यहाँ पे हमने निकाल लिया है। गेहूं के आटे से बने हुए बिस्किट है, हेल्दी है, बिना बेक किए हुए, बिना झंझट के बन के तैयार हुए हैं। तो इसी तरह से एक एक करके सारे बिस्किट यहाँ पे बना के तैयार कर लेंगे। तो ये दूसरा बैच मैं इसमें डाल रही हूँ, तो इसे भी दोनों तरफ से सेक के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए बिस्किट यहाँ पे बन चुके हैं, बहुत ही बढ़िया है। मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।